आज के लेक्चर की शुरुआत एक बेसिक से सवाल से करते हैं कि किसी भी चीज़ को, किसी भी व्यक्ति, परिस्थिति, संस्था, किसी भी को प्रासंगिक, प्रासंगिकता के आधार पर जांचने की ज़रूरत क्यों पड़ती है? या प्रासंगिकता कई सारे लोगों को समझ में नहीं आया होगा। प्रासंगिकता का मतलब होता है कि आज ये चीज़ कितना ज़्यादा रिलेवेंट है, ज़रूरी है, आज ये चीज़ की ज़रूरत क्या वाकई है या नहीं है। जैसे आज आपको कोई बोलेगा कि पीसीओ का पीसीओ का कारोबार खोल लो, क्या ये ज़रूरत है आज के समय की? या बोलेगा साइबर कैफ़े खोल लो। धीरे धीरे ये भी बंद हो रहा है क्योंकि हर आदमी का फ़ोन जो है ना हाथ में, या आने वाले समय में हर घर में कंप्यूटर जो होगा ना, वो ये सब जॉब ख़त्म कर देगा। तो प्रासंगिकता समय के साथ संस्था की, काम का, व्यक्ति का, नेता का, हर चीज़ का बदलता रहता है। इसलिए समय समय पर ज़रूरत पड़ती है कि प्रासंगिकता को जांचें। और प्रासंगिकता को जांचने की तब सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है जब उसको जो काम सौंपा गया है वो काम वो सही तरीके से नहीं कर पा रहा हो। जैसे प्रधानमंत्री का काम जो होता है राष्ट्र का विकास करना, अगर वो नहीं कर पा रहे हैं, राष्ट्र की सुरक्षा करना नहीं कर पा रहे हैं, तो उनको इस्तीफा देना पड़ जाता है, रिजाइन करना पड़ जाता है। इसी तरह से अगर मैं आपको बोलूँगा कि मैं आपको अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करवाऊँगा, लेकिन मैं आपको दिन भर मोटिवेशनल और गाइडेंस वीडियो ही अपलोड करता रहूँगा, एक भी कंटेंट नहीं प्रोवाइड करवाऊँगा ढंग का जो पढ़ने वाला होता है, तो आप क्या बोल दोगे, अप्रासंगिक हो गया है, इसको बंद कर दो, इससे अच्छा मत चलाओ, चीखो चिल्लाओ मत यहाँ पर। यानी कि क्या है, सामान्य से शब्दों में समझते चलते हैं कि जो जिसको काम सौंपा गया है या जिस काम के लिए जिस संस्था को बनाया गया है, वो अगर वो पूरा नहीं कर पा रही है तो क्या बोलते हैं हम, क्यों नहीं इसको बंद कर दें, या क्या बोलते हैं सामान्य शब्दों में, अप्रासंगिक हो गया है। ओके, क्लियर हो गया होगा। IR का नेक्स्ट लेक्चर है ये। आप सभी का स्वागत है study for UPSC PCS पर। अगर आप पहली बार आए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लीजिए। One of the best material मैं आपको प्रोवाइड करवाता हूँ आपके एग्जाम के रिगार्डिंग, मेंस और पीटी दोनों में जो आपको करंट अफेयर पूछे जाएंगे उसके रिगार्डिंग। आज का हमारा टॉपिक है कि यूनाइटेड नेशन की प्रासंगिकता क्या है, क्या इसको बनाकर रखना ज़रूरी है, क्या इसको समाप्त कर देना चाहिए, इसमें कौन-कौन से सुधार को लागू किया जा सकता है और सुधारों की ज़रूरत क्यों पड़ी है, कौन-कौन सी चुनौतियां हैं इसके सामने, ये प्रश्न कहाँ से खड़ा हुआ है, इस पर भी हम लोग डिटेल में बात करेंगे। आज के विश्व को अगर आप गौर से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि यूनाइटेड नेशन पर सवाल खड़ा करना सबसे जायज़ चीज़ है आज के दौर में। क्यों, कुछ ऐसा क्या हुआ है इस पर सवाल खड़ा किया जाए। यूनाइटेड नेशन का मुख्य उद्देश्य क्या है, अगर आपसे कोई पूछेगा तो आप क्या बोलोगे? सबसे पहला इसका उद्देश्य पता है क्या है? इसका सबसे पहला उद्देश्य है कि अंतर्राष्ट्रीय शांति, अंतर्राष्ट्रीय शांति को कायम करना और अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा को सुनिश्चित करवाना। उसके अलावा इसका क्या काम है? मानवाधिकार को सुरक्षित करना, मानव के जो अधिकार हैं उसको सुरक्षित करना। और क्या है इसका काम? एसडीजी है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, और विश्व में शांति को बनाए रखना, बहुपक्षवाद को बढ़ावा देना। बहुपक्षवाद क्या होता है? किसी एक आदमी के पीछे पूरी दुनिया ना भागे, जो दुनिया है वो अपने अपने पक्ष में खड़े रहे, किसी एक का गुट का निर्माण ना हो, पूर्वी गुट, पश्चिमी गुट, साम्यवादी गुट, पूर्वीवादी गुट, ये सब का निर्माण ना हो। इसके समक्ष कौन कौन सी चुनौतियाँ आ रही हैं? यूएन के रहते हुए रूस ने यूक्रेन पर आक्रमण किया है। यूएन के रहते हुए भारत और चीन के सीमा पर हमेशा विवाद की स्थिति बनी रहती है। यूएन के रहते हुए परमाणु अप्रसार को बढ़ावा देता है यूएन, लेकिन आए दिन नॉर्थ कोरिया जो है वो क्या करता है? परमाणु परीक्षण करता है। यूएन के रहते हुए अफगानिस्तान में महिलाओं का अधिकार जो है वो असुरक्षित हैं। ये सब चीज़ें क्या हैं? ये सब चीज़ें वो मुद्दे हैं यूनाइटेड नेशन की प्रासंगिकता पर सवाल खड़ा करता है कि आपको बनाया किस लिए गया है और आप कर क्या रहे हो। इन सब चीज़ों पर डिटेल में आज हम लोग बातचीत करेंगे, लेकिन उससे पहले यूनाइटेड नेशन की थोड़ी सी इंट्रोडक्शन देख लेते हैं, क्या है क्या है ये। 1945 में जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर ख़त्म होता है उसके बाद विश्व में इसको बनाया जाता है। विश्व के बहुत सारे देश मिलकर इसको बनाते हैं। क्यों बनाते हैं? कि आने वाले समय में युद्ध की स्थिति फिर से ना बने, पूरे वैश्विक स्तर पर युद्ध ना बने, एक दूसरे देशों के साथ जो मतभेद हों वो मतभेद यहाँ पर यूएन में आकर यूएन में आकर बातचीत के माध्यम से, समाधान के माध्यम से एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप करके समाप्त हो जाए, युद्ध की नौबत ना आए। एक सौ तिरानवे सदस्य हैं वर्तमान में इसके, और इसका उद्देश्य मैंने अभी बताया। पहला उद्देश्य है विश्व की शांति, दूसरा उद्देश्य है विश्व की सुरक्षा, तीसरा है मानवाधिकारों की रक्षा करना, चौथा है इसका सतत विकास को बढ़ावा देना, एसडीजी को बढ़ावा देना। यूनाइटेड नेशन जब से बना है उसके बाद से ही समय समय के हिसाब से इसे बहुत सारे परिवर्तन किए गए हैं। आपसे सवाल क्या पूछा जाता है एग्जाम में? सवाल यह पूछा जाता है कि क्या यूएन आज भी यूएन आज भी प्रासंगिक है? यूएन आज भी प्रासंगिक है? जब भी ये सवाल पूछा जाएगा तो क्या आप खंडन करेंगे इस चीज़ का कि नहीं प्रासंगिक बिल्कुल नहीं है, बंद कर दो? ऐसी चीज़ों को आप बिल्कुल नकारेंगे कि नहीं प्रासंगिक है। आप बोलेंगे है, हाँ, कुछ सुधार करने की अवश्य ज़रूरत पड़ती है। धीरे धीरे क्या होता है, आपका फ़ोन ही है, पुराना हो जाएगा फ़ोन तो उसमें नए सॉफ्टवेयर नए ऐप नहीं चल पाते, तो क्या करते हो आप, उसको अपडेट करते हो, सुधार करते हो उसमें। तो यही सुधार हर संस्था की ज़रूरत होती है। सुधार के बिना कोई भी चीज़ डेड हो जाता है, जीर्ण स्थिति में पहुंच जाती है, रुका हुआ होता है, रुका हुआ पानी भी सर के गंध करने लग जाता है। तो सुधार की इसमें ज़रूरत है। सुधार के द्वारा फिर से हम इसको प्रासंगिक बना सकते हैं।
और कुछ चुनौतियां हैं उसका समाधान भी होना चाहिए, यूएन में सुधार होना चाहिए। इन चीज़ों के माध्यम से आप इस खंड, इसका खंडन करेंगे कि नहीं प्रासंगिकता पर प्रश्न उठाया जाना चाहिए, लेकिन क्रिटिसाइज भी करना चाहिए, लेकिन सुधार के माध्यम से हम इसको सही कर सकते हैं। और फिर आप क्या करेंगे, यूनाइटेड नेशन के बहुत सारे काम हैं जो पॉजिटिव अप्रोच है, कौन-कौन से काम कहाँ कहाँ पर कर रही है उसको लिखेंगे। उसको लिखने के बाद आप ये गिना देंगे कि यूनाइटेड नेशन इतना सारा अच्छा काम भी कर रही है, दो चार जगह ये असफल ज़रूर हुई है, उसको नेगलेक्ट करके हमें इन अच्छे कामों पर ध्यान देना चाहिए। क्वेश्चन कैसे फ्रेम करके आंसर लिखना है उस पर क्लियर हो गया है। सनसनी ब्रेकिंग न्यूज़ वाला चैनल नहीं है, कंटेंट वाला चैनल है हमारा, इसलिए मैं आपको ये बारीकी से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। अब यूएन की असफलता के कारण क्या-क्या होते हैं उसके बाद देखेंगे कब कब असफल हुई है ये। अगर आपसे पूछा जाएगा कि यूनाइटेड नेशन की असफलता का कारण क्या है, मैं आपको पीडीएफ भी लाया हूँ, पीडीएफ भी पढ़वाऊंगा मैं आपको, चिंता मत कीजिएगा, उसका सारा कुछ मैं आपको प्रोवाइड करवाऊंगा। ये पीडीएफ फ्री में आपको Telegram पर मिल जाएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। इंस्टाग्राम का आईडी मेरा दिया हुआ रहता है, वहाँ पर आप कुछ मुझसे पूछ सकते हैं। ग्रुप भी ज्वाइन कर लीजिएगा, हिस्ट्री ऑप्शनल और मेंस आंसर राइटिंग का। यूएन की असफलता के कारण कौन-कौन से हैं? किसी भी संस्था को जब बनाया गया वैश्विक स्तर पर, तो अगर आप राष्ट्र संघ का नाम सुना होगा जो प्रथम फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद बनाया गया था, उसके कार उसके असफलता कारणों के सबसे पहले पढ़िएगा, उसके बाद आपको यूएन के असफलता के कारण पता चलने शुरू हो जाएंगे। यू जो राष्ट्र संघ था वो जब असफल हुआ तो द्वितीय विश्व युद्ध का घटना हुआ था। यूएन अभी सब असफल होते होते बार बार बच जाता है। कारण कौन कौन से इसके असफलता के? पहला क्या है, आर्थिक संप्रभुता नहीं है इसके पास, यानी कि आर्थिक निर्भरता हमेशा बनी रहती है इसकी किसी न किसी देश पर। दुनिया के सारे देश इसको फंडिंग करते हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा फंडिंग यूएसए करता है। बड़े बड़े जो इकॉनमी वाले देश हैं वो लोग करते हैं। इससे क्या होता है, जो आपको पैसा देगा वो एवं ही पैसा नहीं देता है कोई भी, वो आपसे कुछ अपना ना अपना इंटरेस्ट ज़रूर साधेगा। तो सबसे पहले इसकी विफलता के कारणों में क्या आता है कि आर्थिक निर्भरता इसकी अभी तक बनी हुई है, जिसके कारण से ये विफल होती रहती है। इसके पास अपने निर्णय लेने की स्वतंत्रता इसके कारण से प्रभावित होती है। निर्णय लेने की स्वतंत्रता तब और अच्छी होगी जब ये आर्थिक रूप से भी सबल हो जाएगा। अग-, अगला क्या है, अपनी सेना नहीं है इसके पास। मतलब इसके पास अगर वास्तविकता तौर पर देखें पावर या शक्ति का अभाव है, अपनी सेना नहीं है। ये दुनिया के सारे देश जो हैं वो अपनी सेना का कंट्रीब्यूट करते हैं उसमें। उसके बाद यूएन की पीस कीपिंग फोर्स या किसी युद्ध को रुकवाने की आज तक सामर्थ्य यूएन में नहीं आ पाया है कि हम आर्म फोर्सेज के द्वारा या सैन्य हस्तक्षेप के द्वारा या जोर ज़बरदस्ती से किसी युद्ध को रुकवा सकें, इतने शक्ति आज तक यूएन के पास नहीं आ पाया है। अगला क्या है, इसके असफलता कारणों को क्या लिखेंगे, विश्वास की कमी है, ट्रस्ट इशू है आज भी इस पर। ट्रस्ट इशू क्यों है? क्योंकि जो इसको सबसे ज़्यादा फंडिंग करेगा कहीं ना कहीं उसके पक्ष से तो झुकाव होगा ही, है ना। जिस गुट का या जिस देश का इसे प्रभुत्व होगा उसकी तरफ तो झुकाव होगा ही। अफ्रीका के मामलों में तो आप झट से शांति सेना भेज देते हो, अफ्रीका का मामले में आपने जल्दी से सेना भेज दिया, शांति सेना को, वहीं लेकिन जैसे ही बात आती है रूस की, अमेरिका की, चीन की, चीन ने ताइवान को अपना चारों तरफ से घेर रखा है, एक तरह से बंदी से लगा रखी है, कभी भी उस पर आक्रमण कर सकता है। यूएसए ईरान को आए दिन धमकी देता रहता है, वेनेजुएला जैसे देश को तबाह कर दिया यूएसए ने इकोनॉमिक सेंशंस लगा के। रूस है, इसने यूक्रेन में घुसपैठ की है, सीधे सीधे घुसपैठ की है। कहीं पर भी आपकी शांति सेना क्यों नहीं जाती है? अफ्रीका में तो तुरंत से आपकी शांति सेना पहुंच जाती है वहाँ पर, अफ्रीका में तो तुरंत से आप हस्तक्षेप करते हो, लेकिन जैसे ही बड़े देशों की बात आती है आपको सांप सूंघ जाता है। तो ये क्या है, ये क्या दिखाता है? एक विश्वास की कमी को दिखाता है। अगला क्या इसके असफलता कारण आप लिखोगे? चौथा कारण पश्चिमी प्रभाव। पश्चिमी प्रभाव को आप लिखोगे। जैसे यूनाइटेड नेशन के सिक्योरिटी मेंबर, जो सिक्योरिटी काउंसिल होती है, सुरक्षा परिषद होता है, यूनाइटेड नेशन का छः घटक हैं, यूनाइटेड नेशन के छः अलग अलग कार्यालय हैं, जिसमें से एक कार्यालय है United Nation Security Council, UNSC जिसको कहा जाता है। इसके पंद्रह सदस्य हैं, इसमें से पाँच जो होते हैं ये अस्थायी हैं और दस जो हैं वो अस्थायी होते हैं। इस पाँच में देखो कौन कौन से हैं, इसमें यूएसए है, इसमें ब्रिटेन है यूनाइटेड किंगडम, इसमें फ्रांस है, इसमें रूस है, इसमें चीन है। चीन एशिया का है, रूस का पश्चिमी देशों से हमेशा वर्चस्व के लिए लड़ाई रहती है। ये तीनों देश कहाँ से हैं? छोटे से यूरोप से यूनाइटेड किंगडम और फ्रांस जैसे सदस्य हैं। यूएसए भी पश्चिमी विचारों वाला ही देश है और पूरे के पूरे एशिया और अफ्रीका से एक भी सदस्य नहीं लिया आपने, पूरे एशिया से एक चीन मात्र सदस्य है। क्या है ये, क्या दिखाता है कि यूनाइटेड नेशन कहीं ना कहीं पश्चिमी प्रभाव और पश्चिमी विचारों से प्रेरित संस्था है। आप ऐसे ही लिखोगे, क्रिटिसाइज थोड़ा सभ्य शब्दों में करना है। आप क्या बताओगे, यूनाइटेड नेशन के सिक्योरिटी काउंसिल में पाँच में से तीन सदस्य जो हैं वो क्या रखते हैं, वो दुनिया के पश्चिमी विचारों वाले देश हैं। दुनिया का दूसरा सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन वाला कंट्री भारत, दूसरी बड़ी इकोनॉमी, तीसरी बड़ी economy Japan, developing countries BRICS या एससीओ। अफ्रीका इतना बड़ा महाद्वीप है, उनमें से एक भी देश नहीं है। अरेबियन कल्चर होता है अलग, वहाँ से एक भी देश नहीं है। दक्षिण पूर्व एशिया के देश है, वहाँ से भी एक भी देश नहीं है। हम पांचवी दुनिया के बड़ी इकॉनमी है, लेकिन हमारा यूएनएससी में प्रभुत्व नहीं है अभी तक हासिल। क्यों है भाई, किस बात की संस्था हो आप, जब दुनिया की सबसे बड़ी आबादी को आप अपने यहाँ जगह ही नहीं देते हो, यूएनएससी में जगह ही नहीं देते हो, फिक्स सीट ही नहीं देते हो, तो आप काहे की संस्था हो? कौन सा लोकतंत्र, लोकतंत्र की आप बात करते हो? तो प्रभुत्व वहाँ पर अभी भी बना हुआ है। और भी क्या वहाँ पर है? प्रभुत्व के साथ साथ आप ये देखो विरोधाभास भी है एक। विरोधाभास मैंने क्यों बोला भाई?
जैसे अमेरिका हो गया, यूएसए हो गया, समझते जाइए, यूनाइटेड किंगडम हो गया, फ्रांस हो गया, चीन हो गया, रूस हो गया। यूनाइटेड नेशन परमाणु अप्रसार की बात करता है, वैश्विक शांति की बात करता है, लेकिन दुनिया में सबसे अधिक परमाणु हथियार यूएसए के पास है, उसके बाद से रूस के पास है। उसके बाद नंबर आता है दुनिया में परमाणु हथियार के मामले में चीन की बारी आती है, यूनाइटेड किंगडम के पास भी है परमाणु हथियार, फ्रांस के पास भी परमाणु संपन्न देश हैं। ये सभी परमाणु न्यूक्लियर पावर वाले देश हैं ये सारे के सारे। और आप बात किसकी करते हो? परमाणु अप्रसार की बात करते हो कि परमाणु हथियार को हमें फैलने से रोकना है। फैलने से रोकने की बात करते हो। आपके यूएनएससी में जो पांच मेंबर है अस्थाई, उनके पास हथियार हैं बहुत सारे परमाणु। आप दुनिया के निरशस्त्रीकरण की बात करते हो, निरशस्त्रीकरण की बात करते हो कि हथियारों की होड़ को कम किया जाए। दुनिया में सबसे अधिक हथियार बेचता है अमेरिका, उसके बाद बेचता है रूस, उसके बाद बेचता है चीन, उसके बाद बेचता है यूके, उसके बाद बेचता है फ्रांस। और आप क्या किस चीज़ की बात करते हो कि हम दुनिया को शस्त्रों से मुक्त करेंगे। आप वैश्विक शांति की बात करते हो। ईरान इराक वॉर किसने शुरू किया? अफ्रीका में आज भी किसकी सबसे ज़्यादा सेना मौजूद है? आपको वहाँ पर देखेगा यूके की सेना है, फ्रांस की सेना सबसे अधिक दिखेगी। ईरान इराक वॉर उसने शुरू किया था। चीन के साथ, चीन के जितने भी पड़ोसी हैं वो उसके साथ परेशान रहते हैं। रूस ने अभी अभी यूक्रेन पर आक्रमण किया है। और ये सभी आपके क्या हैं? सदस्य हैं। अब यूएसए ने अफगानिस्तान में आक्रमण किया था, यूएसए ने वियतनाम वॉर में भाग लिया था, क्यूबा मिसाइल संकट आया था दुनिया में। ये सभी इन्हीं देशों के कारनामे हैं और इन्हीं देशों को आपने क्या दायित्व दे रखा है? यूएन को संभाल कर रखने के दायित्व दे रखा है। ऐसे लग रहा है जैसे साइकिल चोर के घर पे साइकिल खड़ा करके आए हैं हम। आसान से शब्दों में मैंने बताया, आपको समझ में आ गया होगा। ये हमने क्या किया है? ये आलोचना किया है हमने। आलोचना के कारणों को मैंने बताया है कि क्यों इसकी आलोचना की जाती है और सफलता के कारणों को मैंने बताने की कोशिश की है। चोर की दाढ़ी में तिनका वाली बात है यूनाइटेड नेशन की। अभी जब मैं इसके आपको पक्ष बताऊंगा तो आपको लगेगा इस संस्था तो भगवान है भाई, इसको तो पूजना चाहिए, उस पर भी आएंगे हम लोग। अब देखते हैं कब कब यूनाइटेड नेशन असफल हुई है। देखिए कब कब असफल हुई है। पहला आता है क्यूबा मिसाइल संकट, एनसीईआरटी में पढ़िएगा। क्यूबा एक देश है यूएसए के समीप, यूएसए के बगल में छोटा सा देश है जिसकी राजधानी हवाना। क्यूबा मिसाइल संकट में बताता हूँ, ध्यान से सुनिएगा। हुआ क्या था, क्यूबा जो है ये समाजवादी सोशलिस्ट विचारधारा वाला देश है। फिदोल कास्त्रो का नाम आपने सुना होगा, रिवॉल्यूशनरी चे चे गे, गेवेरा का नाम सुना होगा आपने, चे गेवरा। ये सब क्या है, रिवॉल्यूशनरी है, समाजवादी सोशलिस्ट। अब सोशलिस्ट हैं तो ये किसके करीब होंगे? ये करीब होंगे यूएसएसआर, उस समय का यूएसएसआर।
अमेरिका पूरी दुनिया में पूंजीवाद को फैलाना चाहता था। उसका पड़ोसी था क्यूबा, जो आज तक सोशलिस्ट बना रहा, जीवन में कभी नहीं झुका अमेरिका के सामने, अमेरिका का पड़ोसी था। तो यूएसए ने क्या किया, जब शीत युद्ध का समय था, शीत युद्ध आपको पता होगा, सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद दुनिया दो गुटों में बट गई थी। एक गुट था अमेरिका का, एक गुट था रूस का। एक गुट जो था वो पूंजीवादी व्यवस्था को फैलाना चाहता था, यानी कि मुक्त बाजार वाले तंत्र जो आज पूरी दुनिया में फैला हुआ है, उसमें सरकार कोई बाजार में हस्तक्षेप नहीं करती है। एक यूएसआर, यूएसएसआर का साइड था, रूस का साइड था, जो समाजवादी विश्व की परिकल्पना करते थे और समाजवाद को प्रोत्साहित करते थे पूरे दुनिया में। इन दोनों में वैचारिक मतभेद हथियार का स्तर पर भी बढ़ गया था। तो यूएसए ने क्या किया, यूएसएसआर के चारों तरफ परमाणु हथियारों की तैनाती कर दी अलग-अलग जगहों पर। तो यूएसएसआर ने क्या किया, क्यूबा उसके वैचारिक रूप से करीब था, क्यूबा में उसने परमाणु हथियार लगा दिए। इससे संकट हो गया, अब दोनों के बीच परमाणु युद्ध की नौबत आ गई थी। इसी को क्या कहा जाता है बंधुओं, इसको क्यूबा मिसाइल संकट के नाम से जाना जाता है। मैंने एक ऊपर ऊपर बताया आपको कहानी जैसे, इसको डिटेल पढ़िएगा, एनसीईआरटी ट्वेल्थ में आपको बेसिक से मिल जाएगा। तो ये जो क्यूबा मिसाइल संकट हुआ था, इस समय भी दुनिया में विश्व युद्ध का खतरा बन गया था, वर्ल्ड वॉर का खतरा बन गया था। और इसके कारण क्या हुआ था, यूएन की प्रासंगिकता पर कहीं ना कहीं सवाल उठाए गए थे। क्लियर हो गया होगा। उन्नीस सौ बासठ में चीन हमारे सैन्य सीमा में घुस गया, उसने बहुत सारे हमारे इलाके हड़प लिए। उस समय भी यूएन की प्रासंगिकता पर हमने सवाल खड़े किए थे। उसके अलावा वियतनाम वॉर होता है, वियतनाम वॉर होता है। अफ्रीका के बहुत सारे देश जो थे वो उन्नीस सौ नब्बे ईस्वी तक उपनिवेश बने हुए थे। उपनिवेश बहुत सारे लोगों को नहीं समझ में आ रहा था। एक दिन एक बच्चे ने कमेंट किया था, उपनिवेश का मतलब होता है कॉलोनी, जैसे हम ब्रिटेन की कॉलोनी थे। उपनिवेश का मतलब होता है उस देश का राजनीतिक और आर्थिक तंत्र जो है किसी और देश के हाथ में है, कोई और देश वहाँ पर शासन कर रहा है प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से, उसको उपनिवेश कहा जाता है। अफ्रीका के बहुत सारे देश उन्नीस सौ नब्बे तक आज़ाद हुए हैं। ये भी यूएन की एक विफलता का कारण था कि आपके बनने के पचास वर्षों बाद भी देश वहाँ पर संपूर्ण रूप से आज़ाद नहीं हो पाए, और आज़ाद होने के बाद भी उन देशों में आज भी इन देशों का, यूरोपियन कंट्रीज़ का, फ्रांस का और बेल्जियम का और ब्रिटेन का, इनके सैनिक वहाँ पर अभी भी मौजूद हैं हथियार धनबल के साथ। उसके अलावा और क्या है, वियतनाम वॉर के बाद किसका वॉर के, किस वॉर की बात करोगे आप? वियतनाम वॉर के बाद आप ईरान इराक वॉर की बात कर सकते हैं, ईरान इराक वॉर की बात करेंगे। उसके बाद से यूएसए ने जो इराक पर आक्रमण किया था तेल को लेकर, इसको तेल का वॉर भी कहा जाता है, इसकी बात भी करेंगे, खाड़ी युद्ध जिसको कहा जाता है, खाड़ी युद्ध जिसको कहा जाता है, इसकी बात करेंगे, इसमें भी असफलता दिखी यूएन की। अफगानिस्तान को लेकर जो यूएसए ने आक्रमण किया एक तरफा, उसमें भी उसकी असफलता दिखती है। दुनिया में हथियार जो है इसकी होड़ और ज़्यादा बढ़ गई है। पहले जितने परमाणु संपन्न देश थे, आज उसकी तुलना में बहुत सारे देश हैं जिसमें परमाणु संपन्न, जैसे इसराइल के पास भी एटॉमिक हथियार होने के सबूत मिलते हैं और आपका पाकिस्तान के पास भी एटॉमिक हथियार है, नॉर्थ कोरिया के पास एटॉमिक हथियार है और कोई उनकी जवाबदेही भी नहीं बनती है। कब किसके हाथ लग जाए वो हथियार कोई नहीं जानता है, क्योंकि वहाँ का गवर्नेंस जो है वो आज भी गवर्नेंस जो है वो खुद ही वहाँ पर धंसी पड़ी है। उनको खुद का ही भरोसा नहीं है कब रहेंगे कब चले जाएंगे, तो वो हथियार सोचो किसी गलत आदमी के हाथ लगे तो क्या दशा होगी। उसके अलावा क्या है, सीरिया का गृह युद्ध, सीरिया का गृह युद्ध जो है ये भी एक असफलता का कारण है। यूनाइटेड नेशन की असफलता को ही दिखाता है कि वहाँ पर गृह युद्ध हुए हैं भारी पैमाने पर। वहाँ पर अलग अलग देश भी आपस में लड़ रहे हैं, यूएसए लड़ रहा है, रूस भी लड़ रहा था कुछ दिन पहले, अरब के बहुत सारे कंट्री, ईरान, इराक भी सब उसमें इन्वॉल्व हैं उस युद्ध में। छद्म युद्ध चल रहा है पूरे दुनिया में उस तरह से देखा जाए तो। यमन, यहाँ पर भी किसके किसका युद्ध चल रहा है? यहाँ पर चल रहा है युद्ध, एक तरफ ईरान है और एक तरफ सऊदी अरब है, यानी कि शिया सुन्नी कंट्री जो है यहाँ पर आपस में लड़ रहे हैं, यूनाइटेड नेशन बैठा हुआ है। दुनिया में असमानता बढ़ी है, असमानता यानी कि इंक्लूजन जो होती है वो कम हो गया है, अमीर देश और अमीर हो गए हैं, गरीब देश और गरीब हो गए हैं, ये असमानता बढ़ी है, ये भी यूएन की एक असफलता का कारण है। पर्यावरण संकट बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, ये भी एक यूनाइटेड नेशन का बहुत बड़ा असफलता का कारण है। मानवीय शरणार्थी संकट, शरणार्थी संकट जो है ये बढ़ गया है, माइग्रेशन बहुत ही ज़्यादा हो रहा है, युद्ध के कारण माइग्रेशन, प्राकृतिक आपदाओं के कारण माइग्रेशन हो रहा है, बहुत सारे ऐसे तरीके हैं जिसके कारण है जिसके कारण माइग्रेशन हो रहा है। दक्षिण अमेरिका से उत्तर अमेरिका लोग जा रहे थे, जिसके कारण अमेरिका को पूरा का पूरा मैक्सिको वॉल बना के घेरना पड़ा। ये सब क्या है, शरणार्थी संकट भी यूनाइटेड नेशन की असफलता को दिखाता है। बहुत सारे पॉइंट्स मैंने बताए, इनको नोट डाउन करके रखिएगा। क्लियर हो गया? ये सब क्या है, ये सब यूनाइटेड नेशन की असफलता को समय समय पर उजागर करते रहे। वर्तमान में सबसे ताज़ा उदाहरण कौन सा है, तो रूस और यूक्रेन का वॉर है। रूस यूक्रेन वॉर के बाद क्या बोलोगे आप कि जैसे चीन ने एक तरफा दक्षिणी चीन सागर पर कब्जा कर लिया, दक्षिणी चीन सागर पर कब्जा कर लिया, ये भी क्या दिखाता है, यूनाइटेड नेशन की असफलता को एक दिखाता है कि यूनाइटेड नेशन कुछ भी नहीं कर पा रही है। कोरोना के दौरान भी यूनाइटेड नेशन में बहुत सारे सवाल खड़ा किए गए कि कोरोना इतना ज़्यादा फैल गई, यूनाइटेड नेशन कुछ भी नहीं कर पाई। उसके अलावा जो वैक्सीन, अमीर देशों ने तीन तीन डोज बूस्टर डोज सहित लगा लिए, गरीब देशों तक वैक्सीन की पहुंच सुनिश्चित नहीं हो पाई। आज ही बहुत सारे देशों में वैक्सीन पहुंचने की कोशिश ही की जा रही है। ये भी एक यूनाइटेड नेशन की असफलता का कारण उभर कर सामने आता है कि यूनाइटेड नेशन यहाँ भी असफल हो गई। महिला अधिकारों की बात करें तो महिला अधिकार बहुत सारे ऐसे जगह हैं जो पश्चिमी वर्ल्ड को छोड़कर अफ्रीका के बहुत सारे देश हैं, इस्लामिक कंट्रीज़ बहुत सारे हैं जहाँ पर आज ही महिलाओं को बाहर निकलने तक का अधिकार नहीं दिया गया है। तो ये क्या है, ये भी एक उसकी एक असफलता को दिखाने की कोशिश करता है। क्लियर हो गया होगा। पीडीएफ मैं आपको थोड़ा सा दिखा देता हूँ, पीडीएफ का आपको पढ़ लीजिएगा। उसके बाद से मैं अभी आपको सफलता कहाँ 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 पर है और क्यों इसको बना कर रखना चाहिए ये भी मैं स्पष्ट करूँगा। अंतर्राष्ट्रीय संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन 1945 यूएसए में आयोजित किया गया था, 50 देशों के प्रतिनिधि, ये सब तो इसका हो गया। इसको देखो छह घटक हैं, इसको जरूर याद ध्यान में रखिएगा। संयुक्त राष्ट्र महासभा, जनरल असेंबली, असेंबली जो होता है यूनाइटेड नेशन का, सुरक्षा परिषद यूएनएससी की मैंने बात की अभी, संयुक्त राष्ट्र आर्थिक और सामाजिक परिषद, संयुक्त राष्ट्र न्यास परिषद, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय और संयुक्त राष्ट्र सचिवालय, यही छह मुख्य बॉडी हैं यूनाइटेड नेशन के। ये छह मुख्य बॉडी हैं, यही घटक हैं इसके। बाकी संस्थाएं तो बहुत सारी इसमें काम करती है, बहुत सारी बीस पच्चीस संस्थाएं हैं। अब इसके समक्ष चुनौतियां जो हैं ये आप पूरा पढ़ेंगे, उसमें से एक मुख्य चुनौती मैं बता देता हूँ। पहला चुनौती सबसे मुख्य कौन सा है कि यूएनएससी में सुधार करना पड़ेगा, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में। इसमें जो केवल पंद्रह सदस्य, उसमें पांच अस्थायी जिनको वीटो पावर दिया गया है। यूएनएससी के फैसले जो होते हैं ये बाध्यकारी होते हैं, बाकी यूएन का कोई भी फैसला बाध्यकारी नहीं होता है। यूएनएससी के फैसले बाध्यकारी होते हैं, लेकिन यूएनएससी में जो फैसले लिए जाते हैं इसे पांच सदस्यों को वीटो पावर दिया गया है। वीटो पावर का मतलब क्या होता है? बाकी पूरी दुनिया एक तरफ, अगर एक सदस्य ने भी इसमें से इस पांच अस्थायी सदस्यों में से एक ने भी मना कर दिया तो वो जो निर्णय है वो लागू नहीं हो पाता है। ये क्या दिखाता है? ये दिखाता है कि इन पांच देशों का प्रभुत्व बना हुआ है, यानी कि यूएनएससी में सुधार करना ये भारत की सबसे पहली और सबसे बड़ी मांग रही है। इसमें भारत सरकार ने बोला है कि बहुत सारे देशों को शामिल करना चाहिए, जिसमें दक्षिण अफ्रीका हो गया, जापान को शामिल करना चाहिए, जर्मनी को शामिल करना चाहिए, भारत को शामिल करना चाहिए, और भी कोई देश शामिल होना चाहते जैसे सऊदी अरब का भी है कि मैं भी शामिल हूँ। इन सब देशों को शामिल करके यूएनएससी का विस्तार करना चाहिए और वीटो की शक्ति को समाप्त करना चाहिए, है ना। ये क्या है? ये सबसे बड़ी भारत की मांग रही है। अब देखते हैं कि यूनाइटेड नेशन को क्यों समाप्त नहीं करना चाहिए। यूनाइटेड नेशन ने कुछ युद्ध में अगर असफल रहा है, कुछ युद्धों को रोकने में असफल रहा है, कुछ संकटों को रोकने में असफल रहा है, तो बहुत सारे ऐसे संकट हैं जिसको टालने में, जिसको सॉल्व करने में यूनाइटेड नेशन ने प्रमुख भूमिका निभाई है। इसके अलावा यूनाइटेड नेशन की बहुत सारी संस्थाएं हैं जो मानवीय मानवीय जीवन या सामाजिक जीवन को बेहतर करने की दिशा में काम करती है। तो अगर हम युद्ध को रोकने के स्थिति को देखें तो राष्ट्रवादी जो, जो भी देश होते हैं वो अपने इंटरेस्ट के हिसाब से युद्ध करते हैं, अपने इंटरेस्ट के हिसाब से युद्ध को समाप्त करते हैं। तो यूएन अगर उनको नहीं रोक पाता है तो कम से कम मानवीय जीवन को तो बेहतर बनाने की दिशा में अच्छा काम कर रहा है, बेहतर सामाजिक जीवन को बनाने की दिशा में अच्छा काम कर रहा है, फूड मुहैया करवाने की दिशा में अच्छा काम कर रहा है। अब मैं आपको एग्जाम्पल्स दूंगा, उन संस्थाओं का आपको नाम लिखना है अपने आंसर। जैसे एक संस्था है, आपने नाम सुना होगा, यूनेस्को। ये क्या करती है? ये दुनिया में शिक्षा और संस्कृति को बढ़ावा देने की कोशिश करती है। और क्या करती है ये? ये ये करती है कि दुनिया के जो बड़े-बड़े स्मारक हैं, ऐतिहासिक स्मारक हों या शिक्षा हो, सांस्कृतिक उद्देश्य, सांस्कृतिक धरोहर हो, उन सभी को सुरक्षित करने का काम करती है ये। क्या इसको बंद कर देना चाहिए? बिल्कुल भी नहीं। यूनेस्को को बहुत अच्छा काम करती है, इसको बिल्कुल चला कर रखना चाहिए। यूनेस्को को वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट होता है जिसमें दुनिया के बड़े-बड़े मॉन्यूमेंट्स को जगह दी जाती है, उनको संरक्षण किया जाता है, जिससे आने वाली पीढ़ियों को वो सतत रूप से मिलता रहे। यूनाइटेड नेशन की एक और आ, बड़ा काम है। इससे पहले यूनाइटेड नेशन का चल रहा था मिलेनियम गोल, आज कौन सा चल रहा है? सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल। इसके माध्यम से दुनिया में सत्रह लक्ष्य रखे गए हैं, एक सौ उनसठ उपलक्ष्यों के द्वारा पूरे दुनिया के डेवलपमेंट, विकास की बात की गई है, डेवलपमेंट की बात की जाती है। डेवलपमेंट किस दृष्टिकोण से? एसडीजी में सारे इसके लक्ष्य आप जब पढ़ेंगे, इसमें एक एजुकेशन का लक्ष्य है, लक्ष्य है, फूड का लक्ष्य है, उसके बाद से गरीबी को दूर करने का है, भूखमरी का है, स्वच्छ जल का है, स्वास्थ्य का है, ये सब अलग-अलग सत्रह लक्ष्य निर्धारित किए गए, माइग्रेशन को रोकने का है, और इन दिशा में बहुत अच्छा काम कर रहा है। पूरे दुनिया को एक लक्ष्य के रूप में दो हज़ार तीस के लिए एसडीजी दिया गया है, जिसको दो हज़ार तीस तक पूरा करना है। तो यूएन बहुत अच्छा काम कर रही है इस दिशा में, तो क्यों बंद करना भाई। ऐसे अंकटाड है, यूनेस्को के बाद अंकटाड है। ये किस दिशा में काम करती है? ये व्यापार विकास पर यूएन का सम्मेलन आयोजित करती है, व्यापार और विकास संबंधी काम करती है। यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम अभी तो मैंने बता ही दिया। उसके अलावा क्या है? यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम, जिसका मुख्यालय नैरोबी में है। ये पर्यावरण संबंधित बहुत बड़े-बड़े काम करती है यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम। ये जो इतने ये कॉप सुनते हो, वो कॉप सुनते हो, इन सब के सम्मेलनों का आयोजित करवाना, इन सब के पर्यावरण संबंधी जागरूकता पैदा करना, रिपोर्ट तैयार करना, ये सभी किसका काम होता है? यूनाइटेड नेशन से जुड़ी संस्थाएं प्रमुख रूप से करती हैं। अफ्रीका में बहुत सारे देशों में युद्ध चल रहा है। यूनाइटेड नेशन की वहाँ पर पीस कीपिंग फोर्स जो जाती है, शांति सेना, उसने काफ़ी सारे देशों में शांति स्थापित करने में प्रमुख भूमिका निभाई है और सफल भी रही है। इसलिए यूनाइटेड नेशन की शांति सेना काफ़ी अच्छा काम कर रही है। यूएन वुमेन एक संस्था है, जिसका अध्यक्ष अभी शायद भारत ही है, एक बार देख लेना कौन है। यूएन वुमेन है, ये महिलाओं का अधिकार संबंधित पूरे विश्व में काम करती है और बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेती है उनसे संबंधित नीतियों को बनाने में, योजनाओं को बनाने में, उनको अलग अलग जगहों पर जगह देने में, उनसे जुड़े कानूनी विवादों को हल करने में ये बहुत प्रमुख भूमिका निभाती है। बहुत सारे सम्मेलन आयोजित करती है, महिलाओं के लिए नए नए क्षेत्रों को भी खोजती है ये यूएन वुमेन। पर्यावरण संबंधी कार्य मैंने बता दिया। अब यूएनएचसीआर है, ह्यूमन राइट काउंसिल है, और ये ये मानव अधिकारों की बात करती है और शरणार्थी संकट को लेकर भी काफ़ी ज़्यादा ये काम करती है। जो दुनिया में शरणार्थियों का संकट आता है, जैसे अभी मान लो आ, सीरिया से लोग भाग के गए थे तुर्की में, या फिर यूक्रेन से भाग कर गए हैं अलग अलग देशों में, तो ये उनके रख रखाव का भी, देखभाल का भी काम करती है यूएनएचसीआर करती है। वर्ल्ड फूड प्रोग्राम चलाती है यूनाइटेड नेशन, जिसमें जैसे यमन जैसे देशों में जहाँ पर बच्चों को एक वक्त के लिए खाना और पानी तक नहीं मुहैया हो पा रहा है, उनको खाना पानी मुहैया करवाती है। बहुत सारे देशों में इसके प्रोजेक्ट चलते हैं। इसके अलावा यूनिसेफ भी एक काम करती है। यूनिसेफ यूनिसेफ क्या करती है? बच्चों से जुड़े हुए चीज़ों को बढ़ावा देती है, बच्चों के स्वास्थ्य, बच्चों के लिए शोषण ना हो उनका, उनके कैसे सर्वांगीण विकास हो, इनसे जुड़े हुए काम करती है। तो ये सब काम को अगर आप ढंग से देखेंगे तो आपको क्या लगेगा कि यूनाइटेड नेशन भले ही युद्ध रोकने में असफल रही हो, लेकिन मानवीय काम उतने ज़्यादा किए हैं, इसने इतने ज़्यादा किए हैं कि इसको बनाकर रखना नितांत ज़रूरी है और बढ़ावा देने की ज़रूरी है इन सब चीज़ों को। इसके अलावा अगर आप बात करेंगे तो यूएन के जो महासभा होता है, यूएन असेंबली जो होती है, उसे बहुत सारे देश साल में एक बार इकट्ठा होते हैं, एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप करते हैं। इस आरोप प्रत्यारोप के माध्यम से क्या होता है, आक्रोश उनका निकल जाता है एक दूसरे देश पर और युद्ध की स्थिति नहीं बनती है, बातचीत को बढ़ावा मिलता है, संवाद को बढ़ावा मिलता है, तार्किक रूप से एक दूसरे का जो आलोचना होती है उसको बढ़ावा मिलता है और दुनिया में शांति कायम करने में कहीं न कहीं भूमिका का निर्वहन कर रही है यूएन। तारीफ में भी बात कर ली हमने और सफलता कारणों को भी बता दिया मैंने आपको, सारा कुछ मैंने आपको क्लियर कर दिया। अब आपको क्या करना है, ये पीडीएफ अभी ही आपको मिल जाएगा, वीडियो समाप्त होने के बाद ही आपको मिल जाएगा। इसको आप पूरा पढ़ेंगे। और आज के सवाल की बारी आती है, अब क्या सवाल होगा, ये पीडीएफ मेरा खुद का नहीं है, मैंने भी वेबसाइट से अलग-अलग से कॉपी करके बनाया है इसको। मेरे, मेरे पास इतना टाइप करने का ना तो साधन है ना तो समय है। मैं आपको बता देता हूँ कि आज का सवाल क्या है। आज का सवाल ये है कि यूएन की, या इसको सवाल को थोड़ा सा और अच्छे से फ्रेम करते हैं, यूनाइटेड नेशन को बनाकर, नहीं एक मिनट रुक जाओ, एक मिनट रुक जाओ, सॉरी सॉरी मिस्टेक। इसको ऐसे सवाल को लिखते हैं, मैं सवाल पहले से कोई लिख लेना नहीं, यहीं पर फ्रेम करता हूँ। यूएन के समक्ष वर्तमान चुनौतियां क्या हैं, चुनौतियां क्या है यूएन के समक्ष वर्तमान चुनौतियां क्या है, क्या यह आज भी प्रासंगिक है? यूएन के समक्ष वर्तमान चुनौतियां क्या है, यूएन के समक्ष वर्तमान चुनौतियां क्या है, क्या यह आज भी प्रासंगिक है? यूएन के समक्ष वर्तमान चुनौतियां क्या है, क्या यह आज भी प्रासंगिक है? इसको लिखिएगा ढंग से, डेटा और फैक्ट सहित। ये पीडीएफ में आपको बहुत सारे कंटेंट मिल जाएंगे, उसमें से पढ़ के लिखिएगा, उसी बहाने आप पढ़ेंगे तो कम से कम। और फिर इसको ग्रुप पर भेजिएगा, मुझे जैसे ही समय मिलेगा मैं एक दो दिन में आपको चेक करके बता दूंगा। ओके, वीडियो लेक्चर कैसा लगा ये ज़रूर बताइएगा। कोई सुधार करना हो तो उसको भी ज़रूर कीजिएगा। कहीं पर कोई मिस्टेक हुआ हो फैक्ट बताने में तो उसको भी रेखांकित कीजिएगा, मैं उसको सही कर दूंगा। Okay, thank you so much आप सभी का।